हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? अच्छे होंगे, खुशहाल होंगे और HP TET की तैयारी जोरों शोरों से कर रहे होंगे। तो ये है हमारी Psychology थ्योरी से जो पोर्शन हम कर रहे हैं, जो सीरीज हमने चलाई है जिसमें हम थ्योरी पढ़ रहे हैं। थ्योरी के साथ हम उसमें उसी topic से रिलेटेड क्वेश्चन भी करते हैं। तो हमने दोस्तों बिहेवियरिस्टिक थ्योरी जो कि Skinner, Thorndike, Watson, Watson, J B Watson और थॉर्नडाइक पेवलो की थी, चार थ्योरी हमने की बिहेवियरिस्टिक थ्योरी थ्योरी। और दोस्तों उनसे रिलेटेड हम क्वेश्चन देखते हैं, तो चलते हैं क्वेश्चनों की ओर। पहला क्वेश्चन है, which psychologist is associated with behaviourism. इनमें से कौन सा साइकोलॉजिस्ट बिहेवियरिज्म बिहेवियरिज्म के साथ एसोसिएट है? J Skinner, James Arnold Hull. तो अभी मैंने आपको बताया <clears throat> Skinner, J B Watson, Thorndike and Pavlov, ये क्या है? बिहेवियरिस्ट है, बिहेवियरिज्म को फॉलो करते हैं, उसकी बात करते हैं। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए स्किनर। अगला क्वेश्चन सोशल, देखो मैंने इसमें सोशल लर्निंग थ्योरी जो आगे करेंगे हम, उससे भी कुछ क्वेश्चन, उससे भी मैंने क्वेश्चन ले लिए हैं जो क्वेश्चन हमें आए हैं, ठीक है। Social learning theory was developed by, किसने डेवलप की थी? एल्बर्ट बंडूरा ने। Backward conditioning occur when conditional stimulus कंडी, देखो बैकवर्ड कंडीशनिंग मैंने आपको कराई थी, मैंने कराई थी आपको जब हमने Conditioning theory की थी कि बैकवर्ड कंडीशनिंग क्या होती है। मैं आपको फिर से एक बार याद दिला लूँ, बैकवर्ड कंडीशनिंग वो होती है जब क्या है, फॉरवर्ड कंडीशनिंग क्या होती है, जब हम अनकंडीशनल स्टिमुलस को, ठीक है, अनकंडीशनल स्टिमुलस को क्या है बाद में प्रेजेंट करते हैं। क्या करते हैं? अनकंडीशनल स्टिमुलस को बाद में प्रेजेंट करते हैं। जैसे कि पहले हम कंडीशनल स्टिमुलस या न्यूट्रल स्टिमुलस, ठीक है, कंडीशनल स्टिमुलस को प्रेजेंट करेंगे, उसके बाद हम अनकंडीशनल स्टिमुलस प्रेजेंट करेंगे, ठीक है। अनकंडीशनल स्टिमुलस क्या था आपका? घंटी, बेल, ठीक है, घंटी थी आपकी अनकंडीशनल कंडीशनल स्टिमुलस, और अनकंडीशनल स्टिमुलस था आपका फूड। पेवलो वाली थ्योरी याद होगी आपको। तो जब हम क्या करेंगे, कंडीशनल स्टिमुलस पहले और उसके बाद अनकंडीशनल स्टिमुलस प्रेजेंट करेंगे, किसके सामने? कुत्ते के सामने। जैसे कि हम पहले घंटी बजाएँगे और उसके बाद उसको भोजन प्रेजेंट करेंगे, ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं? फॉरवर्ड कंडीशनिंग बोलते हैं। और जब हम अनकंडीशनल स्टिमुलस पहले प्रेजेंट करेंगे और उसका खत्म होने के बाद हम कंडीशनल स्टिमुलस प्रेजेंट करेंगे, उसे बोलते हैं बैकवर्ड। मतलब पहले आप उसे फूड दे दोगे, फूड दे दोगे, उसके बाद बेल बजाओगे, जब फूड उसका खत्म हो जाएगा तब बेल बजाओगे, तो उसे बोलते हैं बैकवर्ड कंडीशनिंग। हमने थ्योरी पोर्शन में भी की थी, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो देख लीजिए, इससे पिछली वीडियो होगी, पिछले से पिछली। <coughs> तो आशा करता हूँ समझ आया होगा। तो अब बताइए, backward conditioning occur when conditional stimulus and conditional conditional stimulus and unconditional stimulus are presented simultaneously. Conditional stimulus is presented first and conditional, uh, unconditional stimulus is presented before the terminating of conditional stimulus. Conditional stimulus is presented first and conditional unconditional stimulus is presented after the terminating of conditional unconditional stimulus. D option है कि condition unconditional stimulus is presented first and conditional stimulus is presented after the terminating of unconditional stimulus. तो मैंने आपको वही बोला कि जब आप क्या है, बैकवर्ड कंडीशनिंग क्या होती है, बैकवर्ड कंडीशनिंग क्या होती है, मैंने क्या बोला था, जब आप अनकंडीशनल स्टिमुलस, अनकंडीशनल स्टिमुलस को प्रेजेंट करेंगे पहले और उसके बाद आप कंडीशनल स्टिमुलस को प्रेजेंट करेंगे। पहले आपने कुत्ते को फूड दे दिया, उसके बाद बेल बजाई, तो उसको क्या बोलेंगे, बैकवर्ड कंडीशनिंग बोलेंगे, ठीक है, ठीक है, उसे क्या बोलेंगे, देखो इसमें ये बोला unconditional, unconditional stimulus is presented first and conditional stimulus is presented after the terminating of conditional stimulus. Terminating मतलब जब अनकंडीशनल स्टिमुलस भोजन उसने कर लिया, उसके बाद आप उसको कंडीशनल स्टिमुलस दोगे तो उसे क्या बोलेंगे, बैकवर्ड कंडीशनिंग बोलेंगे। उससे क्या होगा, उससे कुत्ते में ये होगा कि कुत्ते को लगेगा कि भोजन खत्म करने के लिए बेल बजती है, भोजन जब खत्म हो गया तो बेल बजेगी कि अब आपको भोजन खत्म हो गया, आपको भोजन नहीं मिलेगा इसके बाद, ठीक है। तो ये होता है इसका, ये इसमें लर्निंग बच्चे की बहुत ही लर्निंग बहुत ही कमज़ोर रहती है, ठीक है, बैकवर्ड कंडीशनिंग में। Who was the founder of behaviourism, founder कौन है बिहेवियरिज्म का, मैंने आपको बताया था कि बिहेवियर का फाउंडर है Watson, J B Watson is the father of behaviourism. In Pavlov classical conditioning experiment food is a conditional stimulus, unconditional stimulus, conditional response, unconditional response. तो मैंने बताया था कि पेवलो की क्लासिकल कंडीशनिंग में जो आपका फूड है वो क्या था, अनकंडीशनल स्टिमुलस था। फूड क्या था, अनकंडीशनल स्टिमुलस। और बेल क्या थी, बेल थी, पहले बेल क्या थी, न्यूट्रल स्टिमुलस था, उसके बाद क्या था, कंडीशनल स्टिमुलस में हम उसको कन्वर्ट किया था। Which of the following is the S R theory of learning without reinforcement, बताइए कि S R theory of learning without reinforcement, तो वो भी है पेवलो की, पेवलो की, ठीक है। हम क्या है उसमें स्टिमुलस पर के बाद रिस्पॉन्स करता है कुत्ता, स्टिमुलस क्या है, भोजन स्टिमुलस है, रिस्पॉन्स उसका लार निकलना है, इसमें हम कहीं भी रीइंफोर्समेंट नहीं देते उसे, ठीक है। तो इसको Pavlov classical conditioning. Who propounded social learning theory, देखो सोशल लर्निंग थ्योरी किसने दी थी, अल्बर्ट बंडूरा ने। मैं इसका छोटी सी वीडियो लाऊंगा आपके लिए सोशल लर्निंग थ्योरी भी। A student always get two toffee after writing ten correct line, it is the example of. देखो अगर उसे दस, दो टॉफी मिल रही है दस करेक्ट लाइन लिखने पर, तो उसे क्या बोलेंगे हम, क्या बोलेंगे, देखो कि चार तरह की मैंने बताई थी आपको, एक होती कंटिन्यू रीइंफोर्समेंट, ठीक है, उसके बाद होती पार्शियल रीइंफोर्समेंट, कंटिन्यूस रीइंफोर्समेंट और पार्शियल रीइंफोर्समेंट मेन पार्ट है। पार्शियल रीइंफोर्समेंट के अंदर ही आते हैं आपके फिक्स्ड इंटरवल रीइंफोर्समेंट और फिक्स्ड रेशियो रीइंफोर्समेंट, कल ही वीडियो की है। तो ये बोल रहे हैं कि अगर दो टॉफी दे रहे हैं और उसके बाद टेन करेक्ट लाइन लिखने पर दो टॉफी दे रहे हैं, तो वो किसका एग्जाम्पल है, तो वो है फिक्स्ड रेशो रीइंफोर्समेंट, क्योंकि इसमें रेशो फिक्स है कि दस करेक्ट लाइन लिखने के बाद उसको दो टॉफी मिलेगी, तो रीइंफोर्समेंट का रेशो फिक्स है कि दो टॉफी मिलेगी, तो उसे बोलते हैं fixed ratio reinforcement.
Which of the following theory is the associated with the law of effect. मैंने बताया था कि लॉ ऑफ इफेक्ट किसको बोलते हैं, किससे एसोसिएटेड करता है, थॉर्नडाइक की थ्योरी से। किससे करता है, थॉर्नडाइक की थ्योरी से लॉ ऑफ इफेक्ट, और इसे ट्रायल एंड एरर थ्योरी भी बोलते हैं। The ability of learn by <coughs> observing a model of receiving instruction without reinforcement is called. तो ability of learn by observing model of receiving instruction without reinforcement is called social learning. क्या बोलते हैं, सोशल लर्निंग। इसे नोट कर लीजिएगा क्वेश्चन को। Reward and punishment are, reward और पनिशमेंट क्या है, एनहेंसिंग फैक्टर है, डिस्ट्रैक्टिंग फैक्टर है, मोटिवेशन फैक्टर है, रीइंफोर्सिंग फैक्टर है। पुरस्कार व दंड कारक क्या है, वृद्धि फैक्टर है, ध्यान भंग फैक्टर है, प्रेरणात्मक, प्रेरणावर्धक है, पुनर्बलित है। तो जो रिवार्ड एंड पनिशमेंट है वो है रीइंफोर्सिंग फैक्टर, रीइंफोर्सिंग फैक्टर्स। किसने दी थी ये रीइंफोर्स, रीइंफोर्समेंट, रीइंफोर्समेंट और पनिशमेंट की बात किसने की थी, रिवार्ड एंड पनिशमेंट, जिसने, अ, शेड्यूल ऑफ रीइंफोर्समेंट भी दिया था, B F Skinner, B F Skinner. Behaviourism, behaviour is always undecided, directional, imaginable, learn. तो बिहेवियर क्या किया जाता है, लर्न किया जाता है। Who gave social learning theory, देखो ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आता है इससे, Albert Bandura. Who propounded the theory of trial and error, किसने प्रपाउंड की थी ट्रायल एंड एरर, इसका आंसर आप खुद दोगे, अभी मैंने पीछे बताया भी था किसने दी थी ट्रायल एंड एरर, इसका आंसर आप खुद दोगे क्वेश्चन नंबर लिख के, क्वेश्चन चौदह, क्वेश्चन चौदह लिख के आप इसका आंसर दोगे। Child tendency to respond to stimulus that are similar to conditioning stimulus is, देखो मैंने आपको इसका समझाया था मैंने बहुत अच्छे तरीके से कि जब चाइल्ड अनकंडीशनल, जो कंडीशनल स्टिमुलस है आपका उसकी तरह ही किसी और स्टिमुलस पे भी रिएक्ट करे तो उसका क्या हो जाता है। जैसे कि अगर कंडीशनल स्टिमुलस क्या था, बेल थी, बेल थी कंडीशनल स्टिमुलस, और अब मंदिर की जो घंटी है, जो मंदिर की घंटी है उस टेंपल की बेल, टेंपल बेल पे भी अगर कुत्ता उसी तरीके से रिएक्ट करता है कि उसको लगता है कि घं-, मंदिर की घंटी बजने पर उसे भोजन मिलेगा, ठीक है। एक तो है उसकी भोजन की घंटी बेल जो है, जो पेवलो बजाते थे कि जब उसे भोजन देना होता था उससे पहले घंटी बजाते थे, परंतु अगर उसके आसपास कोई मंदिर है, मान लो उस पेवलो के घर के आसपास कोई मंदिर है, तो वहाँ भी घंटी बजती है और तब भी कुत्ता क्या है, लार फेंकता है, सलाइवा फेंकता है, जैसे ऊपर वाली घंटी बजने पर फेंकता है। तो इसका मतलब क्या है कि उसको दो, इन दोनों घंटी में डिफरेंस नहीं कर पा रहा है, उसका क्या हो गया, जनरलाइजेशन हो गया है। क्या हो गया, जनरलाइजेशन हो गया दोनों ही चीज़ों में। मैंने बहुत अच्छे से समझाया था आपको, वीडियो देख लीजिएगा पीछे पहले वाली। The stranger role information that come first is called, पहले प्राप्त होने वाली सूचना की प्रबल भूमिका क्या कहलाती है। मैंने ये भी बताया था आपको कल के क्वेश्चन, कल के वीडियो में ही कि पहले प्राप्त होने वाली सूचना को प्रबल भूमिका क्या होती है, जो सबसे पहले, जिसका हमारे पास सबसे पहले इफेक्ट पड़ता है उसे बोलते हैं प्राइमरी इफेक्ट। प्राइमरी इफेक्ट क्या बोलते हैं, primary effect.
Theory of reinforcement is given by whom, किसके द्वारा दी गई थी थ्योरी ऑफ रीइंफोर्समेंट? तो रीइंफोर्समेंट और पनिशमेंट और रीइंफोर्समेंट की बात किसने की थी? बी एफ स्किनर ने। फादर ऑफ बिहेवियरिज्म, फादर कौन है बिहेवियरिज्म के? J B Watson. Answer option C, व्यवहारवाद के जन्मदाता है J B Watson. Who is the father of modern psychology? Modern psychology के फादर कौन है? Binet, Sigmund Freud, William Wundt, William James. तो फादर ऑफ मॉडर्न Psychology है William Wundt. Which one of the psycho following is the most essential component of experiment method? तो ये तो मैंने ऐसे ले लिया, इसका आंसर आप खुद बताएंगे। अगर आपने पिछली पुरानी वीडियो देखी है तो यह क्वेश्चन आपके लिए मैंने लिया था बीच से। ये है क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर आप खुद बताएंगे कि most essential component of experiment method कौन सा है। The condition stimulus is Pavlov conditioning is, conditioning stimulus क्या है? CS क्या है पेवलो की कंडीशनिंग में? CS वो है bell. Who said language is based on thinking, ये क्वेश्चन भी मैंने आपके लिए लिया है। Who said language is based on thinking, किसने बोला था कि लैंग्वेज बेस्ड थिंकिंग पर बेस्ड है, थिंकिंग लैंग्वेज पर बेस्ड है, language is based on thinking. पहले हम सोचेंगे तब हमारे को क्या है लैंग्वेज आएगी। Language is based on thinking, जैसे हमारे कॉग्निटिव प्रोसेस पर लैंग्वेज डिपेंड करती है, ये बोला था प्याजे ने। ठीक है, वाइगोत्स्की ने बोला था कि ये तीन साल अलग अलग, तीन साल तक अलग अलग होती है। The principle of trial and error was propounded by Thorndike. The repeated presentation of conditional stimulus without the unconditional stimulus result is, अगर आप देखो क्या करोगे, मैंने ये अच्छे से समझाया है आपको कि conditional stimulus without the unconditional stimulus, मतलब आप बेल बजा दोगे, आप बेल बजा दोगे और क्या है उसको बेल बजा दोगे और फूड नहीं दोगे, बेल बजा दोगे परंतु फूड नहीं दोगे। ठीक है, बेल होता है कंडीशनल स्टिमुलस और फूड होता है अनकंडीशनल स्टिमुलस। अगर आप बेल बजा दोगे और तब उसे भोजन नहीं दोगे तो क्या हो जाएगा, वो बिहेवियर कम करना शुरू कर देगा, उस बिहेवियर को कम करेगा। ठीक है, जैसे कि इसका एग्जांपल क्या, बच्चे को आप बोलते हो कि तू रोज पढ़, स्कूल से आकर पढ़ेगा और तेरे को चॉकलेट मिलेगी। ठीक है, तो बच्चा एक महीने तक पढ़ता है, परंतु कुछ टाइम बाद आप देखते हैं कि आप उसे चॉकलेट देना बंद कर देंगे तो बिहेवियर क्या है, बे बच्चा क्या करेगा, देखेगा कुछ टाइम तक कि मिलेगी चॉकलेट मिलेगी, जब उसको चॉकलेट मिलना बंद हो जाएगी तो वो भी रोज़ स्कूल से आकर पढ़ना बंद कर देगा, तो उसकी क्या हो जाएगी, एक्सटिंक्शन हो जाएगी। क्या हो जाएगी, एक्सटिंक्शन हो जाएगी, विलोप हो जाएगा। The law of effect is concerned with the effect of, law of effect, देखो law of effect <clears throat> is concerned with the effect of reward and punishment on behaviour. ठीक है, किस रिवार्ड जो, जो आपके थॉर्नडाइक थे वो भी यही बात करते थे कि जिस बिहेवियर को, जिस बिहेवियर पे आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलेगा वो बिहेवियर को आप बार बार करोगे, जिस, ठीक है। The Skinner box is used for the study of, the Skinner का बॉक्स तो किसके लिए यूज किया गया था, classical, forward, secondary, second order conditioning, operant conditioning, तो वो थी ऑपरेंट कंडीशनिंग।
स्किनर ऑपरेंट कंडीशनिंग के अंदर ही आते थे ना, हाँ वही थे, ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी उन्होंने दी थी। Analysis of avoidance learning suggest that many phobias are acquired through, तो analyse of avoiding learning suggest that how that many phobias are acquired through, किसके थ्रू? क्लासिकल कंडीशनिंग। कैसे? इसका मैंने जे बी वॉटसन की थ्योरी थी, ठीक है, जे बी वॉटसन की थ्योरी तो जो एल्बर्ट आइंस्टाइन थ्योरी करके नाम था उसका, उसमें क्या था कि उसको क्या है, पहले बच्चे को क्या है जोर की आवाज़ से डराया जाता था, मैंने आपको बताई थी। तो उसके सामने क्या है बैल जोर से बजाएंगे, उसके सामने आवाज़ करेंगे, उसके सामने चूह खरगोश ले आएंगे, ठीक है, क्या ले आएंगे, खरगोश ले आएंगे। तो उसके बाद क्या है, देखा कुछ टाइम बाद देखेगा, देखा गया कि अब क्या है, उसको सामने अगर घंटी भी नहीं बजा रहे, आवाज़ भी नहीं कर रहे और खरगोश रख दे रहे, तो वो खरगोश से भी डरने लग गया था। तो इसमें यही बोल रहे हैं कि कुछ बहुत सारी जो लर्निंग है वो किससे, वो कई सारे जो तरह के फोबिया होते हैं, जो डर होते हैं हमारे, वो क्लासिकल कंडीशनिंग बार बार हमारे को वो महसूस होता है, बार बार हमारे सामने वो चीज़ें होती है, तो हमें उससे डर लगने लगता है, classical conditioning. The ability to learn by observing a model of receiving instruction without reinforcement is called, ठीक है, तो <clears throat> the ability to learn by observing a model receiving instruction without reinforcement is called social learning. Learning is the process of progressive dash adaptation, behaviour adaptation. कैसा एडेप्शन है? Behaviour adaptation. Identical element theory of transfer of learning was given by, देखो जो identical theory of transfer of learning किसने दी थी? थॉर्नडाइक ने दी थी। किसने दी थी? थॉर्नडाइक ने। थोड़ा देख लेते हैं इसके बारे में। The principle of identical element introduced by Thorndike and Woodworth, किसने दी थी? Principle of identical element Thorndike और वुडवर्थ ने दी थी। State that the level of training transfer depending on the level of similarity between training and performance environment. देखो इसका मतलब है कि the principle of identical element introduce किसने की थी? थॉर्नडाइक और वुडवर्थ ने की थी। और इसका बोलना था कि जैसा एनवायरनमेंट आपको ट्रेनिंग में मिलेगा और वैसा ही एनवायरनमेंट अगर आपको एक्चुअल में भी आपको ऐसी जगह पे काम करना है तो आपकी लर्निंग क्या होगी? फास्ट होगी। क्या होगी? लर्नर जो लर्निंग ट्रांसफर होगी वो क्या होगी? फास्ट होगी। ठीक है, ये बोलने का मतलब जैसे कि अगर देखो, जैसे कि <clears throat> आप, आप क्या करते हैं, बीटेक करते हैं, और बीटेक में भी आपको उस, उसी तरह का माहौल, उसी तरह की पढ़ाई कराई जाती है जो एक्चुअल में आप नौकरी के में करने वाले हो, तो आपकी क्या होगी, जो ट्रांसफर ऑफ लर्निंग होगी वो फास्ट होगी। ठीक है, वरना क्या है, आप पढ़ कुछ और रहे हो और आप ट्रेनिंग जब आप एक्चुअल जॉब में जाओगे तो वहाँ पे अगर आपको कुछ और ही माहौल मिल रहा है और ही चीज़ें मिल रही है तो आपको लर्निंग क्या है, स्लो हो जाएगी, आपको पूरी लर्निंग दोबारा से करनी पड़ेगी, बेसिक से करनी पड़ेगी। तो यही ये कुछ बोलता था। In the other word, the theory state that there is a positive correlation between the similarity between training and performance environment and the level of transfer training transfer.
Thorndike propagated insight theory, conditional theory, trial and error theory, operant conditioning theory. तो इसका आपका आंसर पता है trial and error theory. Development of language is in children according to B F Skinner is the result of. <clears throat> B F Skinner के अनुसार जो हमारी, अ, लैंग्वेज इन चिल्ड्रन है वो किस क्या है, इमिटेशन एंड रीइंफोर्समेंट। तो बी एफ स्किनर ने इमिट-, रीइंफोर्समेंट और पनिशमेंट की बात की थी, तो उनका जहाँ भी रीइंफोर्समेंट होगा वहाँ बी एफ स्किनर होंगे। Which of the following theory is the most quantitatively measurable? कौन सी थ्योरी क्वांटिटेटिवली मेजरेबल, मेजर की जा सकती है? स्किनर की थ्योरी। कौन सी? स्किनर की। इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिएगा। Which is the most effective reinforcement schedule according to operant conditioning theory of learning? तो मैंने आपको पढ़ाते हुए बताया था कि सबसे ज़्यादा इफेक्टिव कौन सा था, वेरिएबल रेशो रीइंफोर्समेंट। कौन सा? वेरिएबल रेशो, जिसमें वेरी करता है रेशो रीइंफोर्समेंट का, ठीक है। Learning is knowledge acquisition through cognitive processing of information. Who among the following hold this view? इसका आंसर है Albert Bandura. Albert Bandura. Which is of the following are the type of reinforcer? Primary and secondary, positive and negative, both A and B. तो इसका आंसर है both A and B. Which is not the primary law of learning? कौन सी प्राइमरी लॉ ऑफ लर्निंग नहीं है? मैंने आपको लॉ बताए थे प्राइमरी लॉ, एक था law of readiness, law of exercise, law of effect. कौन सा था? लॉ ऑफ पार्शियल एक्टिविटी नहीं था। Who was the founder of behaviourism? Behaviourism के फाउंडर कौन है? J B Watson. If a student come late for the school on the daily basis, then it will be appropriate to throw him out of the school, punish him in the presence of student, complain to the principal that he is always late, find out the reason of for his behavior. This answer होगा option D, find out the reason of his behavior. A young child respond to a new situation on the basis of the response made by him or in the similar situation as in the past. This is related to, ये क्या है? Law of analogy, law of effect, law of attitude, law of readiness. देखो लॉ ऑफ इफेक्ट होता है कि, अ, कैसा इफेक्ट पड़ा है आपके ऊपर उस लर्निंग का। लॉ अगर अच्छा, आपको अच्छा रिस्पॉन्स मिला तो आप बार बार लर्निंग करना, उसको बार बार करोगे उस बिहेवियर को। लॉ ऑफ एटीट्यूड होता है कि पॉजिटिव एटीट्यूड है आपका या नेगेटिव। मैथ के लिए आपका पॉजिटिव एटीट्यूड है तो आपको मैथ अच्छी पढ़े, आ-, अच्छी तरीके से पढ़ पाओगे, अगर नेगेटिव है तो आपको समझ नहीं आएगा। लॉ ऑफ रेडीनेस कि आप कितना तैयार हो मैथ को पढ़ने के लिए, अगर आप मैथ को पढ़ने के लिए तैयार हो, रेडी हो, तो आपकी लर्निंग अच्छी होगी। लॉ ऑफ एनालॉजी होता था कि प्रीवियस नॉलेज को करंट नॉलेज से जोड़ना, करंट नॉलेज को प्रीवियस नॉलेज से जोड़ना। तो ये बात कर रहा है कि child respond to new situation on the basis of response made him her in the similar situation as the past. जो उसने पास्ट में समझा है उसको वो अपनी आज की सिचुएशन से जोड़ रहा है, तो वो होगा law of analogy.
The concept of reward and punishment in the process of learning, teaching learning is based upon the law of effect in learning by, तो लॉ ऑफ इफेक्ट किसने दिया था? थॉर्नडाइक ने दिया था, सीधी बात, नो बकवास। तो दोस्तों यहाँ पे ये क्वेश्चन खत्म समाप्त हुआ। कैसे लगे आपको क्वेश्चन? अच्छे लगे तो लाइक कीजिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए, ठीक है। और अगर आप नए हैं तो और अपने यहाँ तक वीडियो देख लिए तो कृपया करके अपनी इस वीडियो, इस सीरीज़ की पूरी वीडियोस देखिए, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। आपको पता लगेगा कि HP TET में, एच पी टी जी टी में क्वेश्चन कहाँ से आते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।